सेक्टर 34 में प्राइवेट बसों की पार्किंग पर चंडीगढ़ पुलिस ने आंखें मूंद ली। जी हां, हम बात कर रहे हैं चंडीगढ़ के सेक्टर 34 में, जहां कोचिंग स्कूल के संस्थानों का हब कहा जाता है। हजारों की संख्या में यहां बच्चे अपनी comptetive कोचिंग के लिए रोजाना आते हैं। ट्रैफिक का व पार्किंगको लेकर समस्या रहती है, क्योंकि सेक्टर 34 चंडीगढ़ का एक बिज़नेस हब भी है। आये दिन यहां लोग सड़कों के किनारे ऊनी गाड़ियां खड़े करते हैं, कभी बच्चों को पिक और ड्रॉप के लिए तो कभी समय की एडजस्टमेंट ना हो तो इंतजार भी करते हुए नजर आते हैं। ये सब व्यवस्था देखकर चंडीगढ़ पुलिस भी यहां अपनी निगाहें गलत पार्क की हुई गाडियों व तवो व्हीलर्स भी टिकाए रहती है और मौका मिलते ही गलत पार्क किए गए वाहनों के चालान भी काटे जाते हैं और चालान कटने भी चाहिए। यह एक अच्छी बात है, अगर चालान न कटे जाए तो यहाँ पैदल चलने वालों को गंभीर समस्या का सामना करना पड़ेगा। अक्सर पुलिस को सड़क के किनारे या आसपास की खाली जगह पर पार्क किए गए वाहनों के चालान काटते हुए देखा जा सकता की बार अगर गाड़ी बिना चालक के खड़ी हो तो उसे टो करके क्रेन द्वारा लिफ्ट करके उस जगह से उठा लिया जाता है। मगर हैरानी इस बात की है कि जब प्राइवेट बसें जो कि खाली जगह खड़ी होती हैं, न तो उनका चालान कटता है और न ही उन्हें वहां से हटाया जाता है, जबकि उसी जगह के आसपास अगर कोई की गाड़ी खड़ी हो तो उस पर पुलिस चालान काटने में या फिर गाड़ी उठाने में देर नहीं लगाती। तो क्या ये जो प्राइवेट बसें वहां खड़ी होती हैं, क्या इनकी कोई पुलिस से सेटिंग है या पुलिस को यह नजर नहीं आती? जब हमने इस बारे चालान काट रहे पुलिस कर्मचारी से जानना चाहा तो उनका साफ कहना था कि यह जो बसें यहाँ खड़ी हैं ये कच्चे यानी सड़क से बाहर हैं, इसलिए हम इनके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं कर सकते। लेकिन मजेदार बात यह है कि उसी जगह से मात्र 10 फीट की दूरी पर पार्क की कारों को पुलिस या तो टायरों में लॉक लगाकर सील कर देती है या फिर क्रेन मंगवा के इन्हें यहां से टोकर पुलिस व्हीकल यार्ड में ले जाया जाता है, जिसके बाद व्हीकल मालिक को इसका रॉन्ग पार्किंग का चालान भरना होता है। लेकिन पुलिस का ये दोहरा मापदंड समझ से बाहर है कि जब ये नो पार्किंग जोन है तो आखिर यह प्राइवेट बसें आखिर क्यों नहीं यहां से हटाई जाती या इनका चालान क्यों नहीं कटता। कुछ ऐसे ही सवाल उन लीगों के दिमाग में भी आते हैं जिनकी गाड़ियों के खड़े होने पर इसी जगह पर चालान कटते हैं। इस खबर से हमारा मकसद ये है कि जब गलत पार्किंग का चालान कटता है तो आखिर इन बसों का चालान क्यों नहीं कटता जो लगभग पूरा फिन एक ही जगह पर पार्क हुई होती है। कानून व्यवस्था हर नागरिक के लिए समान होनी चाहिए। जो भी गलत जगह गाड़ी, टू व्हीलर या बसें पार्क की गई हो उन पर चालान होना चाहिए। अब देखना ये हो कि आगामी समय में भी पुलिस दोहरा मापदंड अपनाएगी या फिर सभी पर समान रूप से कार्रवाई होगी या फिर से सेक्टर 34 में प्राइवेट बसों की पार्किंग पर चंडीगढ़ पुलिस ने आंखें मूंद रखेगी। Nation news bureau report.